दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की पहली खबर, आपदा प्रबंधन विभाग का अलर्ट जारी। सात जिलों में भारी बारिश और वज्रपात की चेतावनी, लोगों से घर के बाहर न निकलने की अपील। जी हां, बिहार में मौसम का मिजाज एक बार फिर से बदला हुआ है। बक्सर समेत सात जिलों में भारी बारिश और वज्रपात की चेतावनी जारी की गई है। बक्सर, कैमूर, रोहतास, भोजपुर, सिवान, मुंगेर और बांका के कई इलाकों में तेज बारिश और वज्रपात को लेकर आपदा प्रबंधन विभाग ने अलर्ट जारी किया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साइक्लोन गुलाब बंगाल के खाड़ी में दस्तक देने वाला है। इस चक्रवात का असर बंगाल और ओडिशा के तटवर्ती इलाकों में होगा। आईएमडी के मुताबिक बिहार और झारखंड में भी इसका आंशिक असर देखा जा सकता है। इसी के मद्देनजर आपदा प्रबंधन विभाग ने सात जिलों के लिए अलर्ट जारी किया है। इन जिलों के कई इलाकों में भारी बारिश और वज्रपात की चेतावनी जारी की गई है। साथ ही इस दौरान घरों से बेवजह बाहर नहीं निकलने की भी अपील की गई है। अगली खबर, नहाय खाए के साथ आज से होगी जितिया व्रत की शुरुआत। 29 सितंबर को जितिया व्रत और 30 को पारण। संतान की लंबी उम्र के लिए माताएं रखती है व्रत। जी हाँ, संतान की सुख समृद्धि के लिए रखा जाने वाला व्रत जितिया है, जिसमें महिलाएं पूरे दिन बिना अन्न जल ग्रहण किए इस व्रत को रखती है। जितिया पर्व इस बार 29 सितंबर यानी बुधवार को पड़ रहा है। 28 सितंबर यानी मंगलवार को नहाय खाए के साथ इसकी शुरुआत होगी और गुरुवार 30 सितंबर को पारण के साथ व्रत का समापन होगा। गौरतलब है कि हर साल अश्विन मास के कृष्ण पक्ष के अष्टमी तिथि को जितिया व्रत रखा जाता है। अगली बड़ी खबर, स्कूल में अब बच्चों को नाश्ता भी मिलेगा। मिड डे मील से पहले ब्रेकफास्ट देगी बिहार सरकार। जी हां, बिहार के सरकारी स्कूलों में अब बच्चों को मिड डे मील के साथ साथ नाश्ता भी दिया जाएगा। मध्याह्न भोजन योजना के अंतर्गत बच्चों को भोजन से पहले ब्रेकफास्ट दिया जाएगा। लगभग डेढ़ करोड़ से अधिक बच्चों को इससे फायदा होगा। बिहार का शिक्षा विभाग यूनिसेफ की मदद से सभी बच्चों को सेहत का सर्वेक्षण भी कराएगा। बताया जा रहा है कि केंद्र सरकार के दिशा निर्देश पर अमल करते हुए बिहार सरकार बच्चों को अच्छी और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के साथ सेहत का भी पूरा ख्याल रखने जा रही है। बच्चों को स्कूल में मिड डे मील से पहले नाश्ता देने को लेकर नीतीश सरकार ने तैयारी शुरू कर दी है। इसके तहत सभी स्कूल बच्चों का हेल्थ कार्ड तैयार होगा, साथ ही उन्हें मध्याह्न भोजन के साथ सुबह का नाश्ता भी दिया जाएगा। आपको बता दें कि यह नाश्ता प्री नर्सरी या प्राइमरी के बच्चों को मध्याह्न भोजन से पहले दिया जाएगा।
अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड ने इंटर सेंटर परीक्षा की तिथि की घोषित, 19 अक्टूबर से होगा एग्जाम। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना ने इंटर सेंटर परीक्षा 2022 की तिथि जारी कर दी है। बिहार बोर्ड की ओर से जारी लेटेस्ट सूचना के अनुसार सेंटर परीक्षा 19 अक्टूबर 2021 से होगी। बीएसबी की नोटिस के अनुसार इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2022 में शामिल होने वाले सूचीकृत नियमित, स्वतंत्र एवं क्वालिफाइड कोटे के छात्र छात्राओं के सैद्धांतिक एवं प्रायोगिक विषयों के उत्प्रेषण या जांच परीक्षा दिनांक 19/10/2021 से प्रारंभ होंगे। सेंटअप परीक्षाओं के आयोजन के लिए गोपनीय जांच एजेंसियों द्वारा 9/10/2021 से 11/10/2021 के बीच प्रश्न पत्र सभी जिला शिक्षा अधिकारियों के कार्यालय में प्राप्त कराया जाना संभावित है। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड ने इंटर की तीसरी मेरिट लिस्ट और कटअप किया जारी। जी हां, बिहार बोर्ड ने इंटरमीडिएट में एडमिशन की तीसरी मेरिट लिस्ट सोमवार को जारी कर दी है। बिहार बोर्ड की ओर से जारी इस तीसरी मेरिट लिस्ट से जो छात्र इसका इंतजार कर रहे थे वे ग्यारहवीं में अपना एडमिशन कराएंगे। बिहार बोर्ड के online facilitation system for student यानी ओ एफ एस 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 की website O F S S S Bihar dot in पर जाकर मेरिट लिस्ट चेक कर सकते हैं। ग्यारहवीं में एडमिशन के लिए आए आवेदनों के आधार पर बिहार O F S S merit ने लिस्ट तैयार की है। पहले दो राउंड की तरह तीसरे राउंड की मेरिट लिस्ट जारी होने के बाद अब छात्रों को फीस पेमेंट, कॉलेज में एडमिशन और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया से गुजरना होगा। बड़ी खबर, बिहार में विवाह से तीन दिन पहले थाने पर जाकर बतानी होगी डेट, आयोजन को देनी होगी पूरी जानकारी। जी हाँ, सत्ताईस नवंबर से फिर शादी विवाह का मुहूर्त आ रहा है। शादी वाले घरों में तैयारी चल रही है। ऐसे में आपके घर में भी शादी विवाह अन्य कोई बड़ा आयोजन है तो बुकिंग से पहले सावधान हो जाइए। इस बार भी बैंड बाजा और डीजे के साथ बारात को लेकर सख्ती रहेगी। सरकार ने जो गाइडलाइन तैयार की है उसमें शादी विवाह और अन्य आयोजन को लेकर पहले की तरह ही सख्ती है। शादी में बैंड बाजा के साथ डीजे पर पहले की तरह ही प्रतिबंध रहेगा। बिना अनुमति के शादी विवाह भी नहीं हो सकेगा। आपको बता दें कि सार्वजनिक स्थलों पर किसी भी तरह का आयोजन जिला प्रशासन की पूर्वानुमति के नहीं होगा। हर आयोजन में कोविड प्रोटोकॉल का पूरी तरह से पालन करना होगा। शादी विवाह जैसे समारोह का आयोजन भी कोविड प्रोटोकॉल में ही होगा। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराने को लेकर भीड़ वाले जगह पर कार्रवाई होगी। शादी में डीजे और बारात जुलूस की इजाज़त नहीं होगी। विवाह के पूर्व सूचना स्थानीय थाने को कम से कम तीन दिन पहले हर हालात में देनी होगी। बड़ी खबर, बिहार में बंद का मिला जुला असर, सड़क पर उतरा विपक्ष, पटना में गांधी ब्रिज को किया जाम। जहां केंद्र के तीन नए कृषि कानूनों के विरोध में सोमवार को बुलाए भारत बंद का बिहार में मिला जुला असर देखने को मिला है। बंद का बिहार में महागठबंधन सहित सभी विपक्षी दलों ने समर्थन दिया। इस बीच पटना के महात्मा गांधी ब्रिज को बंद समर्थकों ने जाम कर दिया। दरभंगा में बंद समर्थकों ने बिहार संपर्क क्रांति रोक दी।
आरा में बंद समर्थकों ने सड़क पर उतरकर प्रदर्शन किया। पटना में बंद का असर देखा गया। भारत बंद के समर्थन में सोमवार को महागठबंधन के कार्यकर्ता भी सड़क पर उतरे। गठबंधन में शामिल सभी दलों ने कहा कि महागठबंधन मजबूती के साथ अन्नदाताओं के साथ है। माले, सीपीआई और सीपीआईएम का समर्थन पहले से ही है। राजद व कांग्रेस ने भी शनिवार की बैठक के बाद सक्रिय समर्थन का ऐलान किया। इसके अलावा आप व जाप ने भी भारत बंद का समर्थन किया है। बड़ी खबर, बिना इंश्योरेंस के चलाने वाले वाहन चालकों को अब भरना होगा डबल जुर्माना। जी हां, बिहार में अब बिना इंश्योरेंस के चलने वाले वाहन चालकों को डबल जुर्माना देना होगा। बिहार ट्रैफिक पुलिस ने इसको लेकर लगातार शिकंजा कसने में जुट गई है। हेलमेट और सीट बेल्ट के साथ जिलों में वाहनों के परमिट एवं बसों में निर्धारित दर से अधिक किराया वसूली को लेकर विशेष जांच अभियान चलाया गया। जानकारी के मुताबिक जांच के दौरान छह सौ सड़सठ वाहनों की जाँच हुई, जिसमें नियम उल्लंघन करने वाले 346 वाहनों पर जुर्माना लगाया गया। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने कहा कि बिना थर्ड पार्टी इंश्योरेंस के गाड़ी चलाते पकड़े जाने पर जुर्माने के तौर पर 2000 जुर्माना लिया जाएगा, लेकिन दूसरी बार पकड़े जाने पर 4000 रुपये जुर्माना देना होगा। बड़ी खबर, बिहार को पांच सीएम देने वाले टीएनबी कॉलेज को मिलेगा हेरिटेज का दर्जा, विश्वविद्यालय बनाने की मांग। जी हां, बिहार को पांच मुख्यमंत्री और एक विधानसभा अध्यक्ष सहित कई राजनेता व अधिकारी देने वाला टीएनबी कॉलेज को हेरिटेज का दर्जा मिलेगा। इसके साथ ही रांची विश्वविद्यालय रांची और फर्गूसन कॉलेज पुणे की तर्ज पर टीएनबी कॉलेज को विश्वविद्यालय का दर्जा मिलने का रास्ता भी खुल जाएगा। एक सौ अड़तीस साल पुराने टीएनबी कॉलेज ने रविवार को अपना पहला पूर्ववर्ती छात्र महासमागम का आयोजन किया। कार्यक्रम में लोगों की मांग पर शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी व विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने अपनी सहमति दी। बड़ी खबर, अब पूजा के साथ कोरोना की जांच, दुर्गा पूजा पंडाल के पास होगा कोरोना जांच केंद्र, संक्रमण से बचाव का नया प्लान। जी हां, दुर्गा पूजा और दशहरा में कोरोना का बड़ा खतरा है। संक्रमण के खतरे से निपटने को लेकर स्वास्थ्य विभाग में बड़ी तैयारी चल रही है। अब पूजा के साथ साथ कोरोना जांच की भी योजना है। इसके लिए सभी पूजा पंडालों के पास कोरोना जांच कैंप की तैयारी है। स्वास्थ्य विभाग की बैठक में लिए गए निर्णय के बाद अब जिलों में तैयारी है। अगली बड़ी खबर, गया में चार फुट से बड़ी मूर्ति नहीं, विसर्जन में सिर्फ दस लोग ही रहेंगे शामिल, जिले में कहीं भी नहीं होगा रावण दहन। जी हां, गया जिले में कोविड 19 संक्रमण के बचाव व सुरक्षा को देखते हुए आगामी दुर्गा पूजा, काली पूजा व चेहल्लुम त्योहार को लेकर डीएम अभिषेक सिंह की अध्यक्षता में जिला शांति समिति की बैठक हुई। इसमें राज्य सरकार द्वारा पर्व त्योहार के अवसर पर दिए गए निर्देशों के बारे में बताया गया। इस बैठक में डीएम ने कहा कि दुर्गा पूजा में मूर्ति की स्थापना के लिए लाइसेंस लेना अनिवार्य होगा। उन्होंने स्पष्ट रूप से निर्देश दिया कि चार फुट से अधिक बड़ी मूर्ति नहीं होगी। लाइसेंस में बीस व्यक्ति का नाम देना अनिवार्य होगा जो व्यवस्था के लिए जिम्मेदार होंगे। डीएम ने निर्देश दिया कि मूर्ति के विसर्जन में
दस व्यक्ति से अधिक शामिल नहीं होंगे। पूजा पंडाल विसर्जन तथा जुलूस में डीजे का प्रयोग नहीं होगा। पूजा पंडाल में प्रवेश एवं निकास के रास्ते अलग अलग होंगे। जिले में कहीं भी रावण दहन की अनुमति नहीं दी जाएगी। साथ ही किसी भी जगह पर सांस्कृतिक कार्यक्रम एवं मेला का आयोजन भी नहीं होगा। बड़ी खबर, दूसरे राज्यों के साथ बिहार की बेहतर होगी कनेक्टिविटी, साठ हजार करोड़ की आठ एनएच परियोजनाएं शामिल। जी हां, भारतमाला परियोजना के दूसरे चरण में बिहार के आठ एनएच को शामिल करने पर केंद्र सरकार ने मौखिक सहमति दे दी है। साथ ही इस पर सकारात्मक पहल शुरू हो गया है। इनकी लागत की शुरुआती आकलन करीब पचास से साठ हजार करोड़ रुपये का है। इन आठ एनएच परियोजनाओं को भारतमाला में शामिल कराने के संबंध में शुक्रवार को पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन और केंद्रीय पथ परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी के बीच बातचीत हुई थी। बड़ी खबर, पीएम नरेंद्र मोदी ने नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन का किया शुभारंभ, जाने कैसे मिलेगा इसका लाभ। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन का शुभारंभ किया। इसके तहत सभी नागरिकों को एक विशिष्ट डिजिटल हेल्थ आईडी मुहैया कराई जाएगी, जिसमें उसकी सेहत से जुड़ी सभी सूचनाएं दर्ज होगी। जानकारी के लिए बता दें कि यूनिक हेल्थ कार्ड बन जाने के बाद मरीज को डॉक्टर से दिखाने के लिए फाइल ले जाने से छुटकारा मिलेगा। डॉक्टर या अस्पताल रोगी का यूनिक हेल्थ आईडी देखकर उसका पूरा डाटा निकाल सकेंगे और सभी बातें जान सकेंगे। उसी के आधार पर आगे का इलाज शुरू होगा। साथ ही पूरी मेडिकल हिस्ट्री डिजिटल फॉर्मेट में अपडेट होगी। किसी दूसरे शहर अस्पताल में भी यूनिक आईडी से डॉक्यूमेंट देख सकेंगे। इससे डॉक्टर्स को इलाज करने में आसानी होगी। यह कार्ड भी यह बताएगा कि उस व्यक्ति को किन किन सरकारी योजनाओं का लाभ मिलता है। बड़ी खबर, बिहार में अब ऑडियो मैसेज के जरिए भी बकाया बिजली बिल की दी जा रही है जानकारी, उपभोक्ताओं और बिजली कंपनी को मिलेगा इसका फायदा। जी हां, बिहार में जिन घरों में प्रीपेड स्मार्ट मीटर लगे हैं उन उपभोक्ताओं की बिजली बैलेंस के अभाव में गायब न हो, इसे लेकर बिजली कंपनी ने अनोखी पहल शुरू की है। यह उन लोगों के लिए भी है जिनके घर में अब भी पुराने मीटर लगे हैं। बकाया बिल की जानकारी एसएमएस के माध्यम से दी जाती थी, लेकिन कुछ लोग इसे देख नहीं पाते थे, जिसे देखते हुए कंपनी ने अब ऑडियो संदेश भेजना शुरू कर दिया है। बिजली कंपनी पहली बार इस तरह का प्रयोग कर रही है। रविवार से ही इसकी शुरुआत हो गई है। वहीं जिनके घरों में स्मार्ट मीटर नहीं लगे हैं उन उपभोक्ताओं को भी ऑडियो संदेश भेजकर यह बताया जा रहा है कि वे अपना बिजली बिल अविलंब जमा करें। बिजली बिल जमा नहीं करने की स्थिति में बिजली काटी जा सकती है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि यूपीएससी में टॉप करने वाले शुभम कुमार का घर बिहार के किस जिले में है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।